हम economics को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। First one is positive economics and another one is normative economics. तो ये पॉजिटिव और Normative economics आखिर हैं क्या? आज की इस video में मात्र पाँच मिनट में मैं आपके इस डाउट को लाइफ टाइम के लिए दूर करने वाला हूं। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा इसके मीनिंग से। Positive economics, positive economics deals with what is, आखिर है क्या? इसका मतलब आज की डेट में आपके पास क्या है। मैं बात करता हूँ इसकी एक एग्जांपल से। जनरली हम बोलते हैं कि किसी भी कमोडिटी का प्राइस अगर इंक्रीज होता है तो उसकी डिमांड डिक्रीज हो जाती है। ये कौन बोलती है? positive economics, जो रियलिटी के ऊपर बेस्ड है, जो फैक्ट के ऊपर बेस्ड है। इसके अपोजिट अगर मैं Normative economics को लेके बात करूं तो वो क्या बोलती है? Normative economics deals with what ought to be. ये प्योर सजेशनल होती है, ये ओपिनियंस के ऊपर बेस्ड होती है। ये क्या बोलती है, क्या होना चाहिए। लाइक like, आपकी कंट्री में जो इन्फ्लेशन कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज होने लग रही है, आप क्या ऐसा करेंगे जिससे आप उस इन्फ्लेशन को कंट्रोल में ला सकते हैं। किस economics के पार्ट को वेरीफाई किया जा सकता है और किसको नहीं किया जा सकता। positive economics को आप वेरीफाई कर सकते हैं क्योंकि ये किसके ऊपर बेस्ड होता है, ये रियलिटी के ऊपर बेस्ड होता है, ये इंफॉर्मेटिव आपके इंफॉर्मेशन के ऊपर बेस्ड होता है। इसीलिए लाइक इंडिया और पाकिस्तान के बीच वर्ल्ड कप में आपके बारह टूर्नामेंट्स हुए हैं। उन सभी के सभी टूर्नामेंट्स में इंडिया ने पाकिस्तान को बुरी तरह पटकनी दी है। इसको आपने इंफॉर्मेशन को उठा के, चाहे वो आपने गूगल से, चाहे आपने किसी भी इंफॉर्मेटिव मैनर से उसे उठाया हुआ, आपने इसे वेरीफाई किया है। इसके अपोजिट Normative economics वो प्योरली ओपिनियंस के ऊपर बेस्ड होती है और ओपिनियंस को कभी भी आप वेरीफाई नहीं कर सकते। तो normative economics can not be verify, क्योंकि सजेशन और ओपिनियंस को आप जब तक इम्प्लीमेंट ना कर दो रियल लाइफ पे, तब तक उन्हें आप कभी भी वेरीफाई नहीं कर सकते। वैल्यू जजमेंट, आपकी positive economics को कभी भी वैल्यू जजमेंट का पार्ट नहीं बनाया जाता, क्योंकि वैल्यू जजमेंट का मतलब प्योरली डिबेट्स होता है। लाइक सीबीएसई ने अनाउंस किया फैब मंथ मंथ में कि हम आने वाली मार्च में, मार्च की पाँच से सात सात तारीख से अपनी प्लस टू की बोर्ड्स की परीक्षाएं आरंभ करने जा रहे हैं। तो जितने भी आपके प्लस टू के कैंडिडेट्स होंगे, व्हाटएवर वो आर्ट्स, Commerce, मैड और नॉन मेडिकल किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग करते होंगे, वो हायर मार्क्स अचीव करने के लिए, हायर परसेंटेज अचीव करने के लिए अपनी प्रिपरेशंस स्टार्ट कर देंगे विदाउट एनी कॉशनिंग। बट अगर मैं इसके अपोजिट Normative economics को लेके बात करता हूँ, वो डिबेट्स के ऊपर बेस्ड होती हैं।
There is always a possibility of debates in case of normative economics. मैं ग्रुप ऑफ पर्सन से एक क्वेश्चन पुट करता हूँ, क्या राहुल गांधी हमारे भविष्य के पीएम हो सकते हैं? तो कुछ लोग कहेंगे अरे यार ये पप्पू पीएम बनेगा क्या, इससे बेटर तो मैं ही ना बन जाऊँ पीएम अपनी इंडियन कंट्री का। तो कुछ लोग कहेंगे नहीं यार ये इनोवेटिव आइडिया है, हमें राहुल गांधी को एक चांस देना चाहिए, शायद वो पीएम मोदी से कुछ बेटर करके दे। तो इस मैनर में जो आपके पॉजिटिव सोच वाले, जो राहुल गांधी को सपोर्ट करने वाले हैं और जो राहुल गांधी के अपोजिशन में बैठे हैं, तो उन दोनों के बीच में इस बात को लेके डिबेट स्टार्ट हो जाएगी कि राहुल गांधी को पीएम बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। It means normative economics purely based होती है आपकी डिबेट्स के ऊपर। लास्ट और फाइनल पॉइंट जो पॉजिटिव और Normative economics से रिलेटेड होता है वो होता है relations. Positive economics generally based होती है रियल फैक्ट के ऊपर। लाइक इसका एक एग्जांपल देता हूँ, इंडिया और चाइना की जीडीपी। चाइना की जीडीपी इंडिया की जीडीपी से नियर अबाउट फाइव टाइम्स मोर है। ये आपने सर्वे करके रियलिटी के थ्रू रिप्रेजेंट करके दिया है, उसको इम्प्लीमेंट करके दिया है। बट इसके अपोजिट अगर मैं Normative economics की बात करूं, वो एक इंडिविजुअल पर्सन्स के ओपिनियंस के ऊपर बेस्ड होता है कि हमें क्या करना चाहिए, और वो आपका जस्ट रिलेटेड होता है आपके ओपिनियंस के साथ। इसको छोड़ के वो किसी भी स्पेसिफिक मैनर से रिलेटेड नहीं होता। ये आपके इन शॉर्ट पॉजिटिव और Normative economics को लेके कुछ इंपॉर्टेंट बात थी, जिसको समझने के बाद आप इन दोनों के रियल मीनिंग को समझ जाएंगे। इन शॉर्ट मैं आपको एक ही बात बोलूँगा, positive economics पॉजिटिव थॉट्स को लेके बेस्ड होती है और इसके opposite normative economics pure suggestional होती है, जिसको आप कभी भी वेरीफाई नहीं कर सकते। I hope आज की इस video में आपको पॉजिटिव और नॉर्मेटिव से रिलेटेड सभी बातें अच्छी तरह क्लियर हुई होंगी। Thank you so much.